Hello guys, this is me Ziya Ul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके practical में viva कैसे लिया जाता है और viva में क्या-क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और क्या ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जैसे हमने कुछ क्वेश्चंस रखे हुए हैं, यहाँ पर क्वेश्चन से पहले हम बात कर लेते हैं कि उसमें सबसे पहले तो आपको अपनी यूनिफॉर्म वगैरह का ध्यान रखना है, नीट एंड क्लीन आपको वहाँ पर viva में जा कर के बैठना है, या फिर practical देने ही आपको बहुत neat and clean and proper uniform में आपको जाना है विद I card. आपका I card भी होना चाहिए आपके पास, और जैसा भी आपके स्कूल का यूनिफॉर्म है वो आपने अच्छे से ड्रेसअप होना चाहिए। तो ये चीज़ आप बहुत ध्यान रखेंगे और आपके फेस पे स्माइल होनी चाहिए। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, मतलब जो आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर हैं वो आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो आपको स्माइल के साथ जवाब देना चाहिए, ठीक है। तो आप जैसे क्वेश्चन की बात करते हैं कि कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाने वाले हैं, तो क्वेश्चन अगर हम बात करें तो ज़्यादातर जो क्वेश्चन हैं वो आपके हिस्ट्री ऑफ आर्ट से ही पूछे जाते हैं, जो भी आपके सिलेबस में दे रखा है। और टीचर से भी मैं कहना चाहूँगा कि जो आपके सिलेबस में दे रखा है वही उनसे पूछ लिया जाए, ताकि वो अच्छे से प्रिपेयर करके आएँ viva के लिए और उनका जो board एग्ज़ाम होने वाला है उसमें भी वो काम आ जाए। तो ऐसे आप क्वेश्चन उनसे ज़्यादातर पूछें। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ क्वेश्चन रखे हैं, ये क्वेश्चन जो board का थियोरी का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये viva में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपके लिए। तो ये सब आप याद करके जाएं, जिसमें आपकी जितनी भी सिलेबस में painting दे रखी है उन painting के पेंटर्स के नेम, painting के नेम एंड उनके सब स्कूल या पीरियड आपका उसमें दे रखा है, तो वो सारी चीज़ें आप याद करके जाएँ। जैसे यहाँ पर पहाड़ी में दो painting के बारे में दे रखा है तो आपसे पूछा जा सकता है कि who made the Krishna with gopis, तो आप उस पेंटर का नाम बता देंगे। एंड आपसे पूछा जाए अगर सब स्कूल के बारे में तो सब स्कूल का नाम बता देंगे। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, मैक्सिमम ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं जो कि आपसे सिलेबस से रिलेटेड हैं और सिलेबस आपका पूरा ही आने वाला है, तो यहाँ से कहीं से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये सारे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं वो हमने इस पीडीएफ में रखे हैं। तो ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर के, उसका लिंक आपको मिल जाएगा वहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें आप डाउनलोड करके याद कर लेंगे और अपना viva आप अच्छे से दे सकते हैं। और दूसरा, यहाँ पर कुछ हमने बेसिक क्वेश्चंस रखते हैं ड्राइंग के, आर्ट के, यहाँ पर कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं वो भी आप याद करके चले जाएंगे तो बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। पहले तो आप जो हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं वो याद कर लेंगे जो आपके सिलेबस में दे रखा है, एंड फिर आप ये सारे क्वेश्चन याद करेंगे। लाइक जैसे आपसे पूछा जाएगा what is the primary colours, तो यहाँ पर प्राइमरी कलर्स दे रखे हैं। ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है आर्ट के, तो ये क्वेश्चन पूछे ही जा सकते हैं। तो आप ये सारे, ये सारी चीज़ें भी आप ध्यान में रख के जाएंगे। आपसे पूछा जा सकता है कि स्टिल लाइफ क्या होता है, तो ये जैसे हमने डेफिनेशन दे रखी है तो ये डेफिनेशन आप वहाँ पर बता सकते हैं। तो ये बहुत ही आपका सिंपल हो जाएगा viva. आप आराम से पूरे कॉन्फिडेंस के साथ जाइए। अगर आपके ये क्वेश्चंस और ये सारी चीज़ें याद हैं, ये सारे टॉपिक आपको याद हैं, तो आप आराम से विद कॉन्फिडेंस जाइए। अगर नहीं भी याद है तो कॉन्फिडेंस में जाइए, अपना इंट्रोडक्शन दीजिए। अगर नाम आपसे पूछा जा सकता है तो अपने फेस पे स्माइल रखिए और अपना जो ड्रेसअप है वो बहुत ध्यान से आप करिए, ना कि ऐसे ही कुछ भी पहन के चले जाएं। शूज़ दूसरे पहन रहे हैं और फुटबॉल के शूज़ पहन के चले गए और आपकी यूनिफॉर्म में वो शूज़ हैं नहीं, तो ऐसा भी नहीं चलेगा। तो आप ये चीज़ें ध्यान में रखेंगे तो मुझे लगता है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.